रेकी चांज रेक्यूँ गुड बॉर्निंग स्टुडेंट्स कैसे मेरे पैर दोस्तों तो आज हम लोग बहुत ही बैतरी इन टॉपिक के बारे में डिसकस करने वारे हैं जिसका नाम हैuka के दिसको फसे कि आता है जिसको समझने के लिए में बुलन dando कि आब एक सार चार प्रोसेस के डिफ्रेंशीट को कि एक ये जो प्रोसेस और यत्र यापकी जो प्रोसेसे ऊसमें टैम्प्रेंशर चेंज नहीं हो रह다 तो उससे बोलेगे आईसो थर्मल प्रोसेस प्रेशर कॉंस्टेंट है तो इसो बारिक प्रोसेस वॉल्यूम कॉंस्टेंट है तो इसो चारिक प्रोसेस अगर उसके अधर Q यानि heat constant है तो उसे बोलेंगे adiabatic process दोस्तों ये तीनों process या फिर चारों process अलग-अलग इन सबके बीच में पहली चीज़ कौन सी चीज़ constant है सबको पता चल गया temperature, pressure, volume and heat किस कौन-कौन से law उसके अधर अप्लाए हो रहे जैसे कि मैं पहले बोल दूँ कि आप आइसो थर्मी process की बात कर रहे हो तो बॉइल अप्लाए हो रहे हो तो आपका अगर आप heat को कौस्टन कर रहे हो तो इसका मतलब यह हुआ अगर अलग अलग लो यूज हो रहे तो उनके अपने फॉर्मिला हो और वो फॉर्मिला को यूज कैसे करेंगे तो ज्यान रखना कर सूँ पहले चीज़ equation of state अब बात कर रहे हो बॉइल श्रो की तो याद करो initial stage is equal to final stage यानि आपका फॉर्मिला बन गया पी वान वान इस एकवल टू पी-टू-वटूब गया कि मोगिवन इस इकवल ढूवन हे है आपर वीन बाई टी वन इस उकवल टू-वी टू पई-टू यहां पर P1 by T1 is equal to P2 by P2 दोस्तों यह आपको 30 चेप्टर में मैंने यह सारी चीज़ डिसकस कर वाली है जबकि यहाँ पर यह जो फोल्मिल है वो बहुत ही पक्के करनेगी यह दी इन फॉल्मिल है PV raise to gamma is equal to constant TV raise to gamma minus 1 is equal to constant TP raise to 1 minus gamma upon gamma Please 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 my dear Ashura Singh इनको याद रखना और यह MCQs और numerical में पक्का आने वाले आगे बढ़ने दोस्तों आप सब जानते हो thermodynamics first row के बारे में कि आप जितनी heat transfer करने वाले हो उसका change वो work और internal energy के addition equal to आप सब दो देख लो पहली चीज़ दोस्तों कि अगर मैं ऐसा internal energy का भी बात 0 हो गया यानि हुआ क्या जितना heat दो है उतना ही work कर पाइदा आई सो बारिक की बात करते हैं यानि constant pressure की बात करते हैं तो आप सब जानते हो हमारा ideal guess formula PV is equal to mu rt यानि इन सब के formula P delta V, mu r delta t and Q is equal to mt third one अगर आप constant volume पे जा रहे हो cvcp the last one इसके साथ आप adiabatic के बात करते हो ज्याद रखना है adiabatic के अंदर change in heat is zero हो जाएदी क्यों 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 कॉंस्टन है same sciences दोस्तों वर्का अब most important इसको ध्यान रखना गल्ती मत करना प्लीज याँ पर नोट टाउट करू वर्का formula w is equal to मिवार T ln natural log last divided by first pressure में उल्टा हो जाएगा first divided by last यहाँ पर आपने अपी सिखा दिया कौनसी physical quantity वो isochoric के अंदर constant है उसका वर्क changing work क्यों कि उसका volume constant है तो डेल्टा वी 0 हो जाएगा आप सब जालते हो उसका formula P डेल्टा वी अगर दिल्टा भी 0 है तो वर्क 0 हो जाएगा दोस्तों वर्क 0 हो गया इसका मतलब जितनी हीट आप दोगे वो सारी हीट उसके internal energy में store हो जाएगा यह दो फॉर्वर्क देख सकते हो यानि थर्मोडायनेक्स लोई अपलाए करोगे तो यह तीनों चीज यह तीनों चीज आप लोग द्यान से देखना बात हो रही है उसके ग्राफ की प्लीस वाइडिया शुरसी ग्राफ आपको नोट डाउन करने होगे अगर इनिशियल पोजिशन में से लास्ट पोजिशन जारा है तो पहले प्रेशर ज्यादा होगा अगर जैसे से प्रोसेस बढ़ती जाएगी वल्यू बढ़ेगा प्रेशर डिक्रीज होगा यादि पैराबॉलिक होगा जबकि आइसो बारिक के अंदर क्या होगा प्रेशर है तो प्रेशर अगर 280 में है तो 280 में रहाया यह इनिशियल पोजिशन से प्रेशर चेंज होगा इसका मतलब आपका अंसर जीडो आजाएगा जबकि यह दो को देखो दूनों डिक्रीज होगा माइनस पी बाइवी यहाँ भी माइनस पी बाइवी पर यहाँ पर आपको पता होना चाहिए एडियबेटिक प्रोसेस के इंदर गामा होता है और गामा की वैल्यू अगती है मोस्ट रोवेल्टी गामा की वैल्यू 1.4 ज्यादा होती है कमपन सर्मी है कि 1.4 हो पर ज्यादर 1.4 होती है तो सब जबी भी थर्मो डायमिक्स पढ़ो तो उसके लिए आपके मैंड में ही सारी प्रोसेस अच्छे से क्लियर होनी चाहिए प्लीज ये टेबल को दो बार दीख लो और इसको अच्छे से आपनी बात लिख रवाइड दीख लोगे तिरा से देख लो